नमस्कार, मैं हूं शहनवाज अख्तर। मैं मौजूद हूं लोहरदगा विधानसभा क्षेत्र के खरता गांव में, जो कैरो ब्लॉक में पड़ता है और जाहिर है लोहरदगा का हिस्सा है। चुनाव प्रचार की यहां पर भी जोर आजमाइश है। तमाम तरह की पार्टियों की लोग भी यहां पे आ रहे हैं और लोगों को ये समझा रहे हैं कि वही उनके सच्चे हितैषी हैं, उन्हीं को वोट दें। तो सबसे पहले आइए जान लेते हैं लोहरदगा प्रोफाइल।
लोहरदगा विधानसभा सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित सीट है। यहाँ आदिवासी खासकर उरांव जनजाति के मतदाताओं की संख्या सबसे ज्यादा है। इस क्षेत्र में वनांचली और पहाड़ी इलाके नक्सल प्रभावित हैं। लोहरदगा बॉक्साइट नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यह कृषि आधारित अर्थव्यवस्था वाला क्षेत्र है। राजनीतिक इतिहास की बात करें तो लोहरदगा में कांग्रेस और भाजपा आमने सामने रही है। उन्नीस सौ इक्यावन में झापा के इग्नेस कुजूर, उन्नीस सौ सत्तावन में स्वतंत्रता पार्टी के प्रीतम कुजूर, उन्नीस सौ बासठ में सुशील बाखला, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ उनहत्तर और उन्नीस सौ बहत्तर में कांग्रेस के बिहारी लकड़ा चुनाव जीते। उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ पचासी और उन्नीस सौ नब्बे में चार बार इस क्षेत्र का प्रतिनिधित्व इंद्रनाथ भगत ने किया। इसके बाद सदनू भगत ने भाजपा के टिकट पर उन्नीस सौ पचासी और दो हज़ार में जीत दर्ज की। दो हज़ार पाँच में कांग्रेस के सुखदेव भगत विधायक बने। दो हज़ार नौ में आसू और भाजपा के उम्मीदवार कमल किशोर भगत विधायक बने। दो हज़ार चौदह में वो फिर से विधायक बने, लेकिन एक मामले में उन्हें न्यायालय ने सजा सुनाई। इससे उनकी विधायकी चली गई। दो हज़ार पंद्रह के उपचुनाव में कांग्रेस के सुखदेव भगत ने कमल किशोर भगत की पत्नी नीरू शांति भगत को तेईस हजार से अधिक मतों से हराकर विधायक बने। Bureau report, News11 Bharat.
तो आपने देखा लोहरदगा प्रोफाइल, लोहरदगा की पॉलिटिकल हिस्ट्री, कौन रहा है विधायक, कौन कौन रहा है यहाँ का खेवनहार पालनहार। मैं मौजूद हूं इस वक्त खरता गांव में, जो बहुत ही खूबसूरत पहाड़ी के दामन में बसा हुआ एक गांव है। और ये जो कार्यक्रम यहाँ पे चल रहा है ये किसी पाठशाला जैसा एक कार्यक्रम है, जिसमें हरगिज इस बात की बात नहीं की जा रही है कि किसको वोट देना है और किसका समर्थन करना है और किसको वोट दिलाना है। बल्कि मैं आपको बताऊं तो आपको ताज्जुब होगा कि अमेरिका से दस बारह साल गुजार के आईआईटी का एक बहुत बेहतरीन जीनियस प्रोडक्ट जो इसी लोहरदगा की पृष्ठभूमि का है, यहीं की गरीब घर में पैदा हुआ है, लेकिन आज उसे अपनी मिट्टी की चिंता हुई है और चुनाव में एक महीने की छुट्टी लेकर मुंबई से अपने लोगों के बीच है और लोगों को ये समझा रहा है कि हरगिज अपने वोटों का सौदा चंद सौ रुपए के लिए मत करो, नौजवानों मोटरसाइकिल के तेल के लिए मत करो, बल्कि ये समझो कि देश और तुम्हारे प्रदेश का एक इकोनॉमिक पोजीशन क्या है, जीडीपी क्या है, तुम्हारा विकास कैसे हो सकता है। सबसे पहले आपका स्वागत है अमानुल्लाह साहब। इन शॉर्ट बताइए आपका मोटो क्या है?
आपका बहुत धन्यवाद। मेरा मोटो ये है कि यहाँ पे जितने भी लोग हैं जिनको election के वक्त में प्रलोभन देके बुला के कुछ चंद पैसों के लिए वोट मंगवाया जाता है, हम इनको ये बता रहे हैं कि यहाँ पे आपको सिर्फ आधा महीना या एक महीना के लिए आप लोगों को इन्वॉल्व नहीं होना है, आपको पाँच साल पूरा इन्वॉल्व होना है। और कैसे इन्वॉल्व हो सकते हैं, क्या सिचुएशंस हैं, कैसे स्कीम्स हैं, ये सब इनको हम बताने आए हैं ताकि ये फिर से एमएलए के पास जा सकें कि भाई आपने, आपका जो काम है वो आप मेरे लिए कीजिए। मैं खुद लोहरदगा का हूँ, नदिया स्कूल से पास करके साइंस कॉलेज, फिर आईआईटी खड़गपुर, फिर अमेरिका में पढ़ा, फिर इंग्लैंड यूनिवर्सिटी ऑक्सफोर्ड में एमबीए किया, दुनिया देखी। यहाँ का जो स्थिति है वो रियली रियली हॉरिबल स्थिति है, इररिपेयरेबल स्थिति स्थिति है, डिजेनरेट हो गया है ये मामला। अभी यहाँ के लोगों को जो प्रॉब्लम है हम वो सह नहीं पाए, इसीलिए अपने पैसे से, अपने मेहनत से और अपना समय देके यहाँ पे लोगों को हम तकरीबन 80 गांवों में ऐसे कार्यक्रम कर चुके हैं जहां पे लोगों को बताया है कि आपके वोट का क्या महत्व है और वोट सिर्फ एक महीने का या एक हफ्ते का खेल नहीं है।
कितने कार्यक्रम आपने कर लिए?
आपके वोट का महत्व ऐसा है कि आप अपने वोट के थ्रू पांच साल अपने एमएलए के पास जाएं और वहां पे अपने कामों को, अपने गांव के विकास को करने के लिए उनको इंसिस्ट करें।
चलिए इंसिस्ट करें। और हम देखेंगे यहाँ पे मौजूद जो युवा हैं, महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, ये कितना समझे इनकी बातों को। सबसे पहले हम किन से शुरुआत करें, आप बताइए ये क्या कह रहे हैं?
क्या वोट के विषय में बता रहे थे कि यानी छंद में आदमी पेट्रोल खर्चा देने के लिए इसे नहीं, वोट के महत्व रखना चाहिए। वोट हम लोग को उसी को चुनना चाहिए जो हम लोग का अच्छा लगे, हम लोग को अच्छा जो विकास करे, उसी को हम लोग को वोट देना है।
चलिए बहुत अच्छी बात है। क्या नाम है?
विजय उरांव।
वाह, आइए आप बताइए, भागिए मत, क्या कह रहे थे? ये कौन है ये आदमी, कहाँ के हैं?
ये अमानुल्लाह साहब हैं, ये लोहरदगा के हैं। ये आए हुए हैं सबको जागरूक करने के लिए कि वोट को मिस मत कीजिए, किसी को दीजिए, अच्छे आदमी को दीजिए।
अच्छा होना चाहिए विधायक।
जी, अच्छा विधायक।
चलिए विधायक अच्छा होना चाहिए। हाँ बताइए क्या कह रहे थे ये?
ये इनसे तो पहले हमारा कभी जान पहचान नहीं हुआ हुआ था, लेकिन ये जो भी बोले बहुत अच्छी बात हम लोगों को समझाया।
क्या अच्छा लगा इनकी बात का?
यही अच्छा लगा इनकी बात को, जो मतलब जो इकोनॉमी है हम लोग का झारखंड का है कि हम लोग झारखंड में तीन लाख करोड़ मतलब जीडीपी है हम लोग का, और इतना पैसा हो जाएगा कि एक ब्लॉक में 200 करोड़ आप यूज कर सकते हैं। तो वो पैसा कहाँ जा रहा है? सिर्फ हम लोग वोट के समय दारू हाड़ी यही सब में बह जाए कि कुछ आगे भी करें, हम लोग के लिए कुछ हो। और मैं एक चीज़ और बोलना चाहता हूँ कि 19 साल हम लोग का झारखंड अलग हुए 19 साल हो चुके हैं। बॉक्साइट नगरी कहा जाता है हमारे लोहरदगा को, लेकिन आप देखिएगा कोई कारखाना यहाँ पर किसी तरह का रोजगार का साधन हम लोगों को बॉक्साइट के थ्रू नहीं मिला है। इतना अच्छा व्यू है, देखिए हम लोग का ये पहाड़ देखिए, इतना अच्छा व्यू है, इसको पर्यटन स्थल के रूप में भी विकसित किया जा सकता था। बगल मेड़ादोइन गांव है, वहाँ आईटीआई कॉलेज है, मतलब आईटीआई कॉलेज के लिए वो बना हुआ है बिल्डिंग, लेकिन अभी तक काम नहीं हुआ है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जावेद हुआ।
गांव का बच्चा जीडीपी की बात करने लगा है। आप समझ सकते हैं ये अमान साहब के कार्यक्रम का ही असर है कि नौजवानों को सच्ची बात, अच्छी बात समझाई जा रही है। और आज का टॉपिक है कौन बनेगा विधायक। तो जाहिर है कैसा हो हमारा विधायक जो जीडीपी से भी ऊपर की इकोनॉमी की बात करे और अपने क्षेत्र का विकास करे। इनकी बात में क्या आपको अच्छा लगा?
इनके बात में तो अच्छा लगा कि आईटीआई खुला है अभी ले, खुलने के बावजूद भी क्लास स्टार्ट नहीं हुआ है, क्योंकि अभी आईटीआई ranchi नहीं है और गांव में आईटीआई है तो ranchi लोग जाता है आईटीआई करने। खुद हम भी आईटीआई किए हुए हैं, अभी गांव में होता आईटीआई तो हम ranchi नहीं जाते, क्योंकि ranchi में अभी हमको चालीस हजार रुपया लगा एडमिशन, गांव में रहता है।
कोई रोजगार वगैरह मिला कोई?
हाँ, अब अभी तो हमको नहीं मिला है रोजगार वैसा।
आप बताइए क्या कह रहे थे ये?
सर, इनके बातों में बहुत अच्छा लगा मुझे कि लोहरदगा में इतना खनिज संपदा होने के बावजूद भी यहाँ हम लोग बेरोजगार हैं। हम लोग को रोजगार चाहिए और हम लोग को रोजगार नहीं होने के कारण हम लोग को बाहर जाना पड़ रहा है। और सर, हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं और हम लोग को यहाँ सही हॉस्पिटल और सही कॉलेज, सही इंजीनियरिंग कॉलेज नहीं होने के कारण हम लोग को यहाँ से 40 किलोमीटर दूरी दूरी पढ़ाई करने जाना पड़ता है। कभी कभी ट्रेन भी छूट जाती, उस उसके बावजूद भी हम लोग पढ़ाई कर रहे हैं और हम लोग ट्रेन छूटने के बावजूद भी हम लोग सही समय पे घर नहीं पहुंच पाते हैं और हम लोग सही शिक्षा नहीं ले पाते। सरकार हम से हम यही अनुरोध करना चाहते हैं सर कि जिस किसी का भी सरकार बने, हमारे गांव स्तर में, हमारे नज़दीक गांव में एक अच्छा कॉलेज और एक, एक स्कूल का सुविधा हो जिससे हम हम सही शिक्षा ग्रहण कर सके।
और हम अब तक क्या करते रहे, वोट का कैसे हम दुरुपयोग करते रहे, मिसयूज करते रहे।
सर सर अभी तक हमारे राज्य का बना हुआ 19 साल हो रहा है, लेकिन जितने भी एमएलए आ रहे हैं वो सिर्फ हमें प्रलोभन दे के जा रहे हैं और प्रलोभन देने के बाद हम लोग को कुछ काम नहीं कर रहे हैं।
चलिए, क्या नाम है?
सर, मेरा नाम हुआ रामनाथ उरांव।
रामनाथ उरांव। जी हाँ, ये बहुत ही खूबसूरत गांव है, आप देख सकते हैं पहाड़ी के दामन में बसा हुआ गांव है। इतनी शुद्ध हवा है यहाँ की, आपको ये सच्ची समझ दे रहा है ये गांव। बहुत शांति है यहाँ पर। और अमानुल्लाह अमेरिका में 10-12 साल बिता के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ के और दुनिया के गिने हुए चुने हुए पांच इंजीनियरिंग कॉलेजों में पढ़ाई करके अपनी मिट्टी से जुड़ाव रखते हुए यहाँ फिर आए हैं। और अमानुल्लाह भाई, अस्सी कार्यक्रम आपने कर लिए हैं, कितने दिनों की आपने छुट्टी ली है?
जी जी, एक महीने की छुट्टी ली हमने और इस election के बाद, लोहरदगा क्षेत्र के election के बाद हम प्रयास करेंगे कि अपने अगल बगल के जितने भी क्षेत्र हैं जहाँ पे नेक्स्ट फेज में है, और उसके बाद हम थोड़ा मेहनत करेंगे और वहाँ पे भी जाके ये जो शिक्षा और ये जो ट्रेनिंग दे रहे हैं लोगों को, गांव के लोगों को, वो हम बरकरार रखेंगे।
चलिए, ये कि बिना किसी लालच के अपने पैसे, अपने हार्ड अर्न को इस तरह से अपने लोगों के लिए, उनको अलग जगाने के लिए यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं, ये अपने आप में बहुत ही बहुत ही अप्रिशिएबल बात है। समय है एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद हम वापस आते हैं और फिर से इसी ट्रेनिंग प्रोग्राम के बारे में बात करते हुए ये तय करेंगे, ये लोगों से सुनेंगे कि कैसा हो उनका विधायक और कौन बनेगा विधायक। ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है खरता गांव में। आप देख रहे हैं हमारे साथ यहाँ के बिल्कुल ऐसे लोग बैठे हैं जो यहाँ के निवासी हैं, मूल निवासी हैं, यहीं पे रहते हैं, यही इनकी जिंदगी है, खेती किसानी है। पहाड़ का खूबसूरत बैकग्राउंड है इस गांव में। अगर ये दूसरे स्टेट में होता तो यकीनन यहाँ पे चार पांच बोर्डिंग स्कूल्स होते, पर्यटन के लिए छोटी छोटी कुटिया बनी होती और लोग ये अच्छे पैसे कमा रहे होते। लेकिन मैं देख पा रहा हूँ इस गांव के लोग बेहद उदास हैं, मायूस हैं, गरीबी और फटेहाली का शिकार हैं। कहीं कहीं पक्के मकान दिख जाते हैं लेकिन बहुत ज़्यादा खुशहाली यहाँ पे नहीं देखते। अब एक तस्वीर मैं आपको दिखाऊं, एक बुजुर्ग है जिनको फलेरिया है, इनका पूरा पांव फील पा जिसे कहते हैं गांव की भाषा में, ये इनको दिखाई दे रहा है। साफ जाहिर है कि अगर इनका इलाज हुआ होता तो आज ये स्थिति में नहीं होते। ये कैसे और कब से है?
बीस बरस हो गया सर इसका। बीस बरस हो गए दवाई बीरो के लिए कहीं कोई ले जाते हैं ना कुछ नहीं ना कोई।
अच्छा, यहाँ से अस्पताल कितना दूर है जो सरकारी होता है?
वो कूड़ू पड़ जाता है।
कितना किलोमीटर?
बीस किलोमीटर।
मैंने बीस किलोमीटर से इधर कोई उपाय नहीं,
कोई उपाय नहीं है इसका, ना वृद्धा चाहे विकलांग कोई भी पेंशन वो भी नहीं मिल रहा है।
अच्छा,
और अपना समस्या और उसके बाद में कोई ले जाएगा तब न कुछ जाएंगे। हॉस्पिटल का भी यहाँ नहीं है व्यवस्था।
तो नहीं, इसका कभी इलाज कराया कि नहीं?
नहीं किया है, नहीं।
आज तक इलाज नहीं कराया। चलिए ठीक है, फिर तमाम सरकारी कार्यक्रम, वो पंपलेट, अखबार के विज्ञापन, पता नहीं मुझे समझ में नहीं आई बात। आप बताइए इनके विषय में, खड़े हो जाइए, इनके विषय में बताइए कि ये ऐसे और भी लोग तो होंगे।
बहुत सारे लोग सर जो है ना ये सुदूरवर्ती जो है लोहरदगा जिला से तकरीबन 30 किलोमीटर जो है ना दूरी पे है ये गांव।
और ऐसे इनके जैसे बहुत सारे लोग जो है जो गरीबी के वजह से जो है परेशानियों से जो है ना जूझ रहे हैं। ना ही यहाँ पर ही कोई किसी तरह का मूलभूत जो जो सुविधाएं होती है, शिक्षा।
क्या क्या नहीं है यहाँ पर? स्कूल कितना दूर है, पीएससी कितना दूर है?
सर हमारे यहाँ ब्लॉक अगर हम कैरो प्रखंड की बात करते हैं, आप कैरो प्रखंड के खरता गांव में हैं, तो सर यहाँ पर ही जो है एजुकेशन के लिए कोई भी जो है ना हायर जैसे स्कूल की पढ़ाई के बाद कोई कॉलेज की व्यवस्था नहीं है। बहुत सारे लड़कियां जो है गांव घर में जो है मैट्रिक किसी तरह करती हैं, उसके बाद जो है इंटर के लिए या बीए के लिए या, या हायर एजुकेशन के लिए जो है वो उनके पास पैसे के अभाव के वजह से वो आगे की पढ़ाई नहीं कर पाती है। चूँकि जो है लोहरदगा जाने के लिए हम लोग के पास ना ही पैसा है, ना ही संभव, ना ही कोई यातायात की सुविधा है जो कि हम आगे की पढ़ाई कर सके।
और होता क्या है election में, क्या होता है
election में सर? बहुत सारे जो है ना election का वक्त में जो है, जैसे हम लोग देहाती भाषा भाषा में बोलते हैं कि बरसात में जैसे मेढक जो है ना बारिश होती है तो कांव कांव करते हैं, इसी तरह जो है election के, के दौरान में बहुत सारी पार्टियां आती है, बहुत सारे लोग राजनीतिक पार्टी से भी लोग आते हैं, बहुत क्षेत्रीय पार्टी से भी लोग आते हैं, और सारे लोग जो है हम जैसे सीधे साधे लोगों को कुछ जो है ना प्रलोभन, कुछ लुभावना देकर जो है मुर्गे का, दारू का, कुछ पैसे का, कुछ चंद पे, कुछ पेट्रोल का, ये सब जो है ना हम लोग को जो है ना ये देख एक लुभावन।
अच्छा, ये भी कहते होंगे कि तुम आदिवासी हो, तुम आदिवासी हो, तुम हिंदू हो, तुम मुसलमान हो।
जी जी, जो ये सारे लोग कह के जो है कि हम तुम लोग का विकास करेंगे, कह के हमारा वोट को ले लिया जाता है। और ना ही आज तक हमारा जो है, जैसे बहुत सारे लोग हमारे अभी इस पाठशाला में बोले कि झारखंड का 19 साल अलग हो गया, जो लोगों का जो विजन था, जो सोच था कि ये झारखंड जो है अब जो है देश में जो है कि अग्रणी राज्य होगा, लेकिन वो जरा सा भी जो है कोई उस पर विकास नहीं हुआ है। और अब अब आगे क्या होगा, हम लोग यही चाहते हैं कि ऐसे लोग चुन के आए, ऐसे विधायक आए जो कि गरीबों को दुख दर्द को समझे।
चलिए, अब अमान साहब, आप चूंकि इनके अभी ट्रेनर हैं, उस्ताद हैं इनके, आ, ये, ये जो अभी तक बातें हुई हैं इनसे आप मायूसी तो बहुत हो जाती होगी कभी।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद। जी, एब्सोल्युटली। और uh, मेरा जो टू बी ऑनेस्ट ऐसा है शाहनवाज भाई के uh, ये स्टेट कंप्लीटली डिजेनरेट कर गया है और इररिपेरेबल स्टेज में हम पहुंच गए हैं। यहाँ के जो जनरेशन्स हैं और हम इन इन बच्चों के पास तो स्कूल है नहीं, बच्चे हैं 500, स्कूल है 100 सीट का और टीचर्स की भी कमी है। ये हम अपने बच्चों को उस स्टेज में पहुंचाने का कोई प्रयास और संजीदगी से कोई प्रयास नहीं कर रहे हैं। ऑनेस्टली जो स्टेट को करना चाहिए ना, that state is not able to do. मेरा ये कहना है कि स्टेट्स में बहुत प्रॉब्लम है, to be honest with you. वो प्रॉब्लम जो है सही पॉलिसी से, सही पॉलिसी से और सही लोगों के इन्वॉल्वमेंट से दूर किया जा सकता है। ऐसा कोई भी स्टेट है, बहुत सारे स्टेट्स जैसे वर्ल्ड वॉर टू में बहुत सारे स्टेट्स जो है वो ध्वस्त हो गए थे कंप्लीटली, लेकिन वहां के लीडरों ने अच्छे से संजीदगी से सोच के अपने आप को फिर से उस मकाम पे पहुंचाया और उस मकाम पे पहुंच के अभी वर्ल्ड के लीडर हैं। जापान का ही एग्जाम्पल ले लीजिए आप, जापान कंप्लीटली बर्बाद हो गया था। अभी इस 19 सालों में झारखंड कंप्लीटली बर्बाद है। इन, इन लोगों को कोई डेवलपमेंट देखने को मिल नहीं रहा है।
Thank you very much. अब हम बात करते हैं कुछ बुजुर्ग लोगों से जो गांव के परिवेश में रहते हैं। कितना साल से चाची वोट दे रही हैं आप?
गए है दस बारह बेर।
दस बारह बेर दिया है।
हाँ।
कुछ होता होता है, कुछ काम वाम होता है?
नहीं।
क्या क्या काम बाकी है?
सभे काम बाकी है। यहाँ अथी पोखरा में सीढ़ी कर कमी है, मंदिर नहीं है, इस छुआ मन के पढ़े कर बढ़िया से साधन नहीं है।
हम्म, हम्म।
एक गरीब हमिन हिये तो पढ़ाई कर उपाय नहीं होवे आगे बढ़ाए कर।
डॉक्टर हकीम
डॉक्टर कहाँ ही आते हैं?
है ये नहीं है डॉक्टर?
कहाँ यहाँ है?
अच्छा, आपका विधायक कौन है? आप देखा है उसको?
नहीं, नहीं देखिए हम तो।
विधायक को नहीं देखा कभी?
नहीं।
कौन है, नाम तो मालूम नहीं होगा।
नहीं, नहीं, नहीं सुनिए तो का जानबे।
आप बताइए यहाँ का विधायक कौन है?
हमको मालूम नहीं भैया।
अभी देखे नहीं?
नहीं देखे हैं, नहीं देखे हैं, कभी नहीं देखे हैं।
हैं?
गांव में विधायक है ये नहीं है, विधायक को जानबे नहीं करते।
आप बताइए।
हम भी नहीं जानते हैं।
महिला सब नहीं जानबे बाबा।
कभी नहीं देखे?
नहीं, विधायक को नहीं जानते।
अब वोट देते रहे?
हाँ, देते।
काहे देते रहे वोट? मत देते।
वोट कैसे नहीं देवे करते, कैसे नहीं देवे? नहीं देवे नहीं करबै वोट, काले नहीं देवे, देवे खै वोट।
भाठा जाते हैं सर, आके बच्चों लोगों को पढ़ाते हैं, फिर भाठा जाएंगे, फिर आएंगे।
पढ़वा के कुछ काम वाम नहीं मिला थे बच्चा सबको, बाहर जा जा के खटते हैं, झूठो पढ़वा रहे हैं, लिखवा रहे हैं, कुछ नौकरी ना चौकरी नहीं मिल रहा है। खाली गृहस्थी काम कर कर के बच्चा सबको पढ़ा लिखा कर अभी कहाँ कहाँ जाकर भटक रहे हैं, जो गाड़ी वो गाड़ी कर रहे हैं, कुछ कामों नहीं मिल रहा है। तो झूठो वोट ले लेकर आप, आप सब बड़ा बनते हैं, वोट लेने के बाद आते हैं फिर।
अच्छा, पैसा सच बताइए, पैसा वैसा देता हूँ तो मिलता है?
हम लोग के तो नहीं मिलता है, अब जो बड़ा हो उस सबको मिलेगा, उसको हम लोग जानबे नहीं करते हैं। हम्म।
नहीं मिलता है सर, नहीं, हाँ नहीं मिलता है पैसा, एक रुपया नहीं, एक रुपया नहीं लिए हैं सर।
तो होंगे कि पैसा बांट रहा है,
हाँ हाँ, मगर हम लोग को नहीं लिए हैं। हाँ, सुनता है, मिलता होगा तो कोई कोई को बड़ो जो अब क- हम लोग को मालूम भी नहीं।
ले कौन लेता है?
वोट तो जरूर देते हैं मगर एक रुपये हम लोग को नहीं खाते हैं, जिसका देना है भाई। हम लोग वोट देने।
दस में से छह महिलाओं से मैंने बात की, सबकी उम्र 40 से 45 से ऊपर की है, समझदार लोग हैं, अपने अपने घर की देखभाल कर रही हैं, ईंटा सर पे धोती हैं, बच्चों का पेट पालती हैं, दस बार बारह बार वोट दे चुकी हैं, आज तक नहीं सुना कि उनका विधायक कौन है, पहचाना नहीं, देखा नहीं, लेकिन लोगों ने वोट ले लिया, शायद पैसे दिए, गांव के एजेंट्स ने पैसे खाए, इन तक कुछ भी नहीं पहुंचता है। बेहद अफसोस की बात है। और जब हम राजधानी ranchi में होते हैं तो बड़े-बड़े डिस्कशंस में ये बात सामने आती है कि इतने सौ करोड़, इतने हजार करोड़, यानी उसकी गिनती और डिजिट्स भी हम ठीक से नहीं फिट कर पाएंगे, लोगों के कल्याण पे खर्च हो रहे हैं। लेकिन यहाँ खरता गांव में मुझे लगता है कि उसकी एक बूंद भी नहीं पहुंची होगी। क्या मैं सही कह रहा हूं?
जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये खरता ही की बात नहीं है। हम जितने भी गांव गए हैं वहाँ के बच्चे परेशान हैं और यहाँ पे बच्चे परेशान हैं, उनका एजुकेशन का इशू है, सब इशू तो आपको पता है। लेकिन हम एक बात आपसे शाहनवाज भाई कहना चाहते हैं, जो कि झारखंड के लोगों को भी अभी कंप्लीटली अनअवेयर हैं झारखंड के लोग। आप देखें, जब डिजिटल इकोनॉमी हुआ, जब टेलीफोनी इकोनॉमी, टेलीफोनी आया भारत में, तो आप देखें कि किस तरीके से मोबाइल का you know expansion हुआ है। मोबाइल का भारत में लोगों ने मोबाइल का एक्सपेंशन किया है। अभी वर्ल्ड में डिजिटल इकोनॉमी आ रहा है और क्रिप्टो करेंसीज आ रहा है। चाइना जो है दुनिया को क्रिप्टो करेंसी में लीड करने जा रहा है और वहां से करेंसी खत्म होने जा रही है। अब लोग नोट नहीं रखेंगे। इन लोगों को देखिए, कुछ पढ़ा लिखा नहीं है, कुछ मालूम नहीं है, मोबाइल फोन धरा दिया है। इन लोगों को डिजिटल इकोनॉमी में, क्रिप्टो करेंसी के इकोनॉमी में कैसे इन्वॉल्व करेंगे? अरे भाई, जब रुपया खत्म हो जाएगा ना वर्ल्ड से, जब क्रिप्टो करेंसीज आ जाएगी, जो चाइना में हो, हो रहा है अभी, और चाइना गवर्नमेंट ने कंप्लीटली अपने आप को इसके लिए इनेबल किया है, it will be a disaster. अब इनको तो सोचना पड़ेगा ना कि भाई हमारा जो रुपया पैसा चल रहा है अब वो क्रिप्टो करेंसी में आ जाएगा, इनके पास ना तो कंप्यूटर है, इनके पास कुछ भी नहीं है, कितना ज्यादा इन लोगों के पास में शोषण होगा। आप इस बात को समझ सकते हैं। जब चीजों का इवॉल्व होता है ना, और जब लोग उस इवॉल्व में पार्टिसिपेशन नहीं करते हैं ना, तो उनका शोषण होता है। झारखंड के 80 गांव की बात कर रहा हूं, लोगों को कुछ पता नहीं है, कुछ नहीं पता है हाँ, वो तो है ही है, वो तो विधायक की बात तो उन, उन्होंने बता ही दिया कि कौन विधायक है, कभी नहीं आया है, उनके एजेंट्स आते हैं, कुछ कुछ करते हैं, वोट निकलवाते हैं, चले जाते हैं।
कि कौन विधायक है इनका।
I am so sorry, but मेरा ये कहना है कि जो डिजिटल इकोनॉमी की बात हो रही है भारत को और वर्ल्ड में डिजिटल इकोनॉमी की जो बात हो रही है, भाई इन लोगों को आके समझाना पड़ेगा, इनको इन्वॉल्व करना पड़ेगा, इनके लिए एक स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम करनी पड़ेगी, इनके लिए एक स्पेशल पैकेजेस देके गांव-गांव में जाके बताना पड़ेगा कि क्या हो रहा है दुनिया में और हम आपको कैसे साथ में उठाएंगे और आपको आगे बढ़ाएंगे। That is the biggest challenge right now.
Amanullah साहब ने जो बातें कही हैं वो बातें अभी हमारे सर से ऊपर हो जाएं भले, लेकिन कल की सच्चाई यही है। कल कौन जानता था कि हर पांच में से एक व्यक्ति के पास स्मार्टफोन होगा, गांव का बच्चा टिकटॉक बनाएगा, सब कुछ हो रहा है, लेकिन ये स्वतः स्फूर्त हो रहा है। इसमें किसी मशीनरी, किसी सरकार का कोई योगदान फिलहाल बिल्कुल कम नजर आता है। ये जो गांव है, ऐसे 80 गांव हैं जहां ऐसी पाठशालाएं लग चुकी हैं, लोग उसमें पार्टिसिपेट कर चुके हैं। और कुछ नौजवानों से मैंने जो बात की जिन्होंने जीडीपी और ग्रोथ की बातें की, बहुत सारे लोगों ने ऐसी ऐसी बातें की जिनसे लगता है कि ऐसे निज स्वार्थ से ऊपर उठकर जिंदगी में कुछ कामयाबी पा चुके लोग अगर अपनी मिट्टी से आके जुड़ें और चुनाव का एक महीना, उसका भी पंद्रह दिन अगर इस जमीन को वापस लौटा दें, अच्छे अच्छे लोगों के बीच उठें बैठें, पैसे का प्रसार जो चुनाव में होता है उसको रोकें, दारू, मीट, मुर्गा, मछली से वोट खरीदने का प्रयास होता है उसको बिल्कुल फेल करें, तो मुझे लगता है कि झारखंड में क्या इस तरह की जो शुरुआत हुई है ये पूरे हिंदुस्तान में एक नमूना बन जाएगा। फिलहाल अपने कैमरामैन सहयोगी दीपक और सहयोगी आसिफ के साथ मैं शहनवाज अख्तर, News11 Bharat, लोहरदगा।